आयोध्या में पुलिस ने एंकाउंटर के बाद रेप के आरोपी को गिरफतार कर लिया है पुलिस ने केस दर्चोने के कुछी घंटे में आरोपी सल्मान को गिरफतार कर लिया है वो पुलिस टीम पर फायर कर भागने की कोशिश कर रहा था था थाना महराज गंज के ही एमी आलापुर रोड पर तारापुर गाउं के पास ये एंकाउंटर हुआ बदमाश सल्मान ने चार साल की मावसूम के साथ रेप करने का आरोप उस पर लगा है और अगली खबर आगरास्ते जहांपर एक परिवार फूड पॉइसनिंग का शिकार हो गया परिवार के आठ लोग बिमार हो गये और सभी को अस्पताल में भरती कराया गया तीन सदसों की हालत गंभीर बताई जा रही है कुट्टो के आठे का खाना खाने से तबियत खराब हुई थी मामला थाना ट्रांस यमुना क्षेत्र का बताया गया बांदा की किरवा थानक शित्र में कोचो और बाइक की आमने सामने जूरधा टकर हो गई हाथसे में बाइक सवार दो लोगों की मौत हो गई सूचना मिलते ही स्थानी पुलिस मौके पर पहुची और शवो को कबजे में लेकर पोस्त मौटम के लिए भीजवाया गया गटना खुरहंड गाओं के पास की बताए करी बांदाबी जनमाश्टमी के दिन तराब में नाहने गई 16 साल की नवालिक गहरे पानी में जाने से डूब गई स्थानी लोगों ने नवालिक को निकाल कर अस्पताल में पहुचाया जहाँ पर डॉक्टर ने उसे मृते खुशित कर दिया मामला हमीर पुर्जिले के मटॉंध थाना क्षित्र का है मुरादाबाद में रिटार बैंक मैनेजर की हात्या का खुलासा हुआ है बैंक कर्मी एक महिला साही तीन आरोपी गिरफ्तार कर चुका है बैंक कर्मी ने एक महिला से मृतक को हनी ट्रैप कराया था दरसल मृतक बैंक से रिचार होने के बाद भी नोन के मामले में दखल देता था जिसके बाद अरोपी बैंक कर्मी ने उसे साजिश में फसाया महिला के जर्ये हानी ट्राप किया गया और फिर गला दबा कर हत्या कर दी गई पूरे मामलक का खुलासा करते खुए पुलिस ने बैंक कर्मी और हानी ट्रैप करने वाली महिला समय तीन को जेल फेश दिया है पुलिस ने करीब 800 CCTV कैमरे खंगाले के बाद इस मामले का खुलासा किया है इस दोरान मुरादाबाद जन्पद के करीब हमने 700 से 800 CCTV कैमरे खंगाले उसमें हमें एक वाइट कलर की गाड़ी हमें दिखाई दी और जो मरतक था मरतक भी की बाइक दिखाई दी और बाइक में जहां जाकर रुकती है गाड़ी भी उससे पहले रुकती है तो हमें उस गाड़ी पे शक हुआ गाड़ी का हमने नंबर निकलवाया वह हमने CCTV और जुज ने भी यहाँ पर टोलना के हैं उनके कैमरे उसे हमने मदद लेकर गाड़ी का नंबर हमने ट्रेस किया गाड़ी के नंबर ट्रेस करते हुए हम अभियूग तक पहुंचे शौमली भी एक महिला की हत्या का संसनी खेज खुलासा हुआ है पुलिस ने एक युवक और युवति को गिरफ्तार कर लिया है पुलिस ने बताया कि दोनों आरूपी प्रेमी प्रेमी का हैं पुलिस के मताबिक आरूपी युवक युवति को पसंद करता था जोर जबर्दस्ति के दौरान ही आरोपी ने युव्ति की हत्या की थी आपको बिता दे दोनों आरोपी मृतक महिला के गाउं के ही रहने वाले के जिन्नों ने चार दिन पहले महिला की हत्या की थी हत्या के बाद मृतक के परिवार ने अग्यात लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्च कराया था सब्सकार कर लिए और इक कारिक करते हुए दो अभ्यक्तों को गिरपदार किया है। इस में अभ्यक्तों में एक महिला है और पुरुस है। सोशल मीडिया में एक वीडियो लगातार वारल हो रहा है दावा किया जा रहा था कि गाजियाबाद की एक पॉश सोसाइटी के फ्लाट में मदर्सा चलाया जा रहा था फ्लाट में मदर्से का सच आखिर क्या है आपको दिखाते हैं रिपोर्ट में गाजियाबाद की एक पॉश सोसाइटी में एक वीडियो वाइरल हो रहा है आरोप लगाए जा रही है कि यहां की एक सोसाइटी में एक फ्लैट को मदर्सा बनाने की कोशिश हो रही है देखिये इस वीडियो में कुछ बच्चे पढ़ते दिखाई दे रहे हैं दरहसल मामला चितरावन सोसाइटी का है यहां के गाड ने लिखित तहरीर दी थी कि कुछ लोगों ने उसके साथ मार बीट की थी और एक वीडियो सोशल मीडिया में वारिस हुआ है जिसके बाद पुलिस जाच के लिए पहुँची जाच में एक महिला कुछ बच्चों को पढ़ाते मिली है ऐसा बताया जा रहा है कि महिला की बेटी बिमार है जिसे ठीक करने के लिए वो पार्ट करा रही है इसी दौरान कुरान पार्ट में आये लोगों से जब गाड ने पुश्टाच की तो उसके साथ मारपीट की गई जिसको लेकर केस दर्ज हुआ है आरोपियों के खिलाफ कारिवाई में पुलिस जुट गई है जब ये कुरान का पार्ट करके लोग जाने लगे तो गेट पर मौझूद कुछ लोगों के द्वारा उनके साथ रोग करके पुश्टाच की गई थी जिसके बाद इनके द्वारा उनके साथ मारपीट की घटना कारिती गई थी इस संबन में थाने पे तहरीर रात्यूप हो गई है उचित धराओं में मुकदमा पंजगित कराया जा रहा है और अगरी मैधानी करवाई की जा रही है वीडियो चर्चा का मुद्दा बना हुआ है फिलहाल जांच में मदर्सा चलाने जैसी कोई बात सामने नहीं आई है लेकिन वीडियो वाइरल है और चर्चा का मुद्दा बना हुआ है ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज एटी कि बरेली में मिठाई की फैक्टरी पर सदर और फूड विभाग ने चापे मारी की है वहां से बरामित हुई खराब मिठाई को नश्ट कराया गया ततकाल फैक्टरी को सील किया गया फैक्टरी माली के खिलाफ फैफायार के निर्देश दिए गए भोजीपुरा थाना इक्षेतर के पीपल स्थाना चौधरी इलाके में ये कारबाई की गई है